नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसानों के हित में है नए कृषि कानून, कृषि मंत्री। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किसानों से कहा है कि संसद से पारित कृषि से संबंधित तीन नए कानून किसानों के हित में है। पत्रकारों से बातचीत करते हुए तोमर ने कहा कि अगर किसानों को इन कानूनों से कोई आपत्ति है तो सरकार उनकी चिंताओं को दूर करने के लिए उनसे बातचीत करने को तैयार है। उन्हें प्रदर्शन का रास्ता नहीं अपनाना चाहिए क्योंकि नागरिकों को कठिनाई होती है। मालूम हो कि सरकार और किसानों को प्रतिनिधिमंडल के बीच चौथी दौरे की बातचीत गुरुवार को होनी है। तोमर ने कहा है कि सरकार किसानों के कल्याण के लिए प्रतिबद्ध है और कृषि का विकास सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता है। झारखंड में धान की खरीद पर रोक। झारखंड के कई जिलों में धान की फसल खलिहान में पहुंच चुकी है। किसान जल्द से जल्द अपनी फसल बेचना चाहते हैं, लेकिन सरकार ने एक सौ दो रुपया पचास पैसा प्रति क्विंटल बचाने के लिए धान की खरीद पर रोक लगा दी है। बता दें, खाद्य आपूर्ति मंत्री का कहना है कि गीला धान खरीदने से खजाना को नुकसान होगा। खाद्य आपूर्ति मंत्री ने धान की खरीद प्रक्रिया रोकने के निर्देश जारी कर दिया है। मंत्री ने कहा है कि अगले पंद्रह दिन तक धान की अधिप्राप्ति रोक दी जाएगी। मंत्री ने कहा है कि इस वक्त यदि धान की खरीद की जाती है तो सूखने के बाद पाँच किलो धान कम हो जाएगा। ज्ञात हो कि किसानों से सरकार दो हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल की दर से धान खरीदेगी तो मंत्री के हिसाब से सरकार को सिर्फ उन्नीस सौ सैंतालीस रुपये पचास पैसा का ही धान मिलेगा, यानी उसे प्रति क्विंटल एक सौ दो रुपया पचास पैसा का नुकसान होगा। कौशल प्रशिक्षण देने वाली संस्थाएं करेगी सरकारी आईटीआई का संचालन। झारखंड कौशल विकास मिशन का उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग से श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग में स्थानांतरण के बाद अब इस कार्यक्रम से औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों को जोड़ने पर जोर दिया जा रहा है। बता दें, राज्य में बनकर तैयार पांच औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों के संचालन की जिम्मेदारी राज्य में कौशल विकास का प्रशिक्षण देने वाली संस्थाओं को दी गई है। इस मसले पर बुधवार को हुई बैठक, जिसमें आईटीआई में सरकारी पाठ्यक्रम के अनुरूप तकनीकी शिक्षा के संचालन पर विचार विमर्श किया गया। स्कूलों को स्वच्छता पुरस्कार मिलेगा आज। स्वच्छता के विभिन्न मानकों पर बेहतर प्रदर्शन करने वाले स्कूलों को गुरुवार को स्वच्छता पुरस्कार मिलेगा। वहीं विभिन्न बोर्ड के दसवीं व बारहवीं के टॉपरों को भी पुरस्कृत किया जाएगा। बता दें, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन प्रोजेक्ट भवन में आयोजित कार्यक्रम में यह पुरस्कार प्रदान करेंगे। कैलेंडर बनाकर परीक्षाएं आयोजित करे jpsc. मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि jpsc के माध्यम से होने वाली सभी प्रतियोगिता परीक्षाएं ससमय आयोजित करना राज्य सरकार की प्राथमिकता है। jpsc एक कैलेंडर बनाकर नियमित रूप से परीक्षाएं आयोजित करे। मुख्यमंत्री ने इसके साथ ही सेवा की गारंटी अधिनियम के तहत राज्य के सभी जिलों में जितने भी जाति प्रमाण पत्र, स्थानीय निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र आदि के आवेदन लंबित हैं, प्राथमिकता के आधार पर उनका निष्पादन करने को कहा है।
लातेहार में नक्सलियों ने तीन कर्मियों को किया अपहरण। लातेहार के महुआटांड़ में हथियारबंद नकाबपोशों नक्सलियों ने हिंडाल्को कंपनी द्वारा संचालित बॉक्साइट माइंस और काटाघर से एक सुपरवाइजर समेत दो सुरक्षा गार्डों का अपहरण कर लिया है। बता दें, यह घटना दो तीन दिन पहले की है। बुधवार को इसकी प्राथमिकी दर्ज कराए जाने के बाद मामला प्रकाश में आया है। पिछड़ों के 27 प्रतिशत आरक्षण को लेकर आंदोलन करेगी आजसू। आजसू पार्टी के केंद्रीय समिति की बैठक में हमेशा की तरह पिछड़ों के आरक्षण का मामला टॉप पर रहा है। बता दें, बैठक में स्पष्ट कहा गया है कि पिछड़ों के 27 फीसदी आरक्षण को लेकर आजसू चरणबद्ध आंदोलन करेगी। मौके पर 12 बिंदुओं पर मुख्य रूप से चर्चा हुई। साथ ही सरना धर्म कोड पर भी पार्टी के पक्ष को स्पष्ट किया गया। पंचायत सचिव और उत्पाद सिपाही के अभ्यर्थियों के प्रतिनिधिमंडल ने नौकरी की मांग को लेकर बुधवार को प्रदेश कांग्रेस के प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे, लाल किशोर नाथ शाहदेव और राजेश गुप्ता से मुलाकात की। पंचायत सचिव की ओर से प्रतिनिधिमंडल में सविता कुमारी के साथ अन्य अभ्यर्थी शामिल थे। बता दें, पिछली रघुवर दास सरकार द्वारा विभिन्न सरकारी महकमों में सरकारी नौकरी दिए जाने को लेकर हजारों छात्रों की परीक्षा ले ली गई, साक्षात्कार भी किए गए, रिजल्ट भी आ गए, लेकिन नियुक्ति पत्र नहीं दिए गए, जिसके फलस्वरूप हजारों बच्चे आक्रोशित हैं और आंदोलन भी किया। झारखंड में 206 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची पचासी, बोकारो ग्यारह, देवघर आठ, धनबाद अठारह, दुमका दो, पूर्वी सिंहभूम बीस, गढ़वा दो, गिरिडीह पाँच, गुमला पाँच, हजारीबाग दो, खूंटी तीन, कोडरमा चार, लोहरदगा चार, पाकुड़ दो, पलामू छः, रामगढ़ आठ, साहिबगंज एक, सरायकेला छः, सिमडेगा आठ, पश्चिमी सिंहभूम छः मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख नौ हजार पाँच सौ अड़तीस है, जबकि एक लाख छः हजार छः सौ साठ लोग स्वस्थ हुए और नौ सौ इकहत्तर की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या पंचानवे लाख इकतीस हजार दो सौ पंचानवे है, जबकि नवासी लाख अड़सठ हजार दो लोग स्वस्थ हुए और एक लाख अड़तीस हजार छः सौ अट्ठाईस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस इकतीस हजार पाँच सौ तैंतालीस मिले हैं। भारत में एक्टिव केस चार लाख बाईस हजार चार सौ बत्तीस है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस उन्नीस सौ सात है। राज्य में एक्टिव केस इस प्रकार है: रांची सात सौ सात, पूर्वी सिंहभूम दो सौ छियानवे, बोकारो संतानवे, धनबाद अस्सी, गुमला चौहत्तर, सरायकेला सड़सठ, हजारीबाग संतावन, रामगढ़ उनचास, लातेहार छियालीस, साहिबगंज पैंतालीस, पलामू चौवालीस, लोहरदगा चालीस, गढ़वा उनचालीस, देवघर अड़तीस, दुमका सैंतीस, पश्चिमी सिंहभूम सैंतीस, खूंटी चौंतीस, सिमडेगा उनतीस, चतरा चौबीस, कोडरमा बाईस, जामताड़ा बीस, गिरिडीह बारह, गोड्डा आठ, पाँच। टाटा स्टील अपने कर्मियों व उनके परिवार वालों को देगी वैक्सीन। कोरोना वैक्सीन का इंतजार टाटा स्टील को भी है। टाटा स्टील अपने कर्मचारियों व उनके परिवार की सुरक्षा के प्रति गंभीर है। कंपनी कोरोना वैक्सीन के आने का इंतजार कर रही है। ये बातें मंगलवार को टाटा स्टील के एमडी ने मंगलवार को एमडी ऑनलाइन में कही। उन्होंने कहा कि कंपनी प्रबंधन सरकार के साथ मिलकर काम करेगी। कंपनी गाइडलाइन के तहत कर्मचारियों और उनके परिवार के सदस्यों के लिए कोरोना वैक्सीन का वितरण करेगी।
पोषण ऐप से कुपोषित बच्चों की देखभाल होगी। रांची जिला में अब कुपोषित बच्चों की देखभाल आसान होगी। इसके लिए एक ऐप लॉन्च किया गया है। बता दें, इस ऐप से मॉल न्यूट्रिशन ट्रीटमेंट सेंटर में कुपोषित बच्चों की देखभाल प्रणाली में सुधार और रिपोर्टिंग प्रणाली को आसान बनाने में मदद मिलेगी। इसके अलावा रांची जिला के मॉल न्यूट्रिशन ट्रीटमेंट सेंटर की जानकारी अब एक ही क्लिक में मिल जाएगी। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने पोषण अभियान के अंतर्गत ऐप का लोकार्पण किया है। ट्रेन में छुटी वृद्धा को मेरी सहेली टीम ने घर पहुंचाया। इस्लामपुर हटिया स्पेशल ट्रेन में बुधवार को एक वृद्धा छूट गई थी। परिजनों ने मामले की शिकायत फौरन आरपीएफ से की। इसके बाद आरपीएफ के अधिकारी सक्रिय हुए। बता दें, इस्लामपुर से हटिया आ रही ट्रेन नंबर जीरो आठ छः दो तीन को मोरी रेलवे स्टेशन पर रोका गया। मोरी में आरपीएफ उप निरीक्षक डीके मिश्रा और आरपीएफ मेरी सहेली टीम के सदस्यों ने ट्रेन को चेक किया, जिसमें वृद्ध महिला को ट्रेन से उतारकर मोरी आरपीएफ पोस्ट पहुंचाया गया। इसके बाद उन्हें घर पहुंचाया गया। ओपीडी के बाद बैठक में नहीं शामिल हो रहे चिकित्सक। रिम्स के नए निदेशक डॉक्टर कामेश्वर प्रसाद ने 15 नवंबर को पदभार ग्रहण करने के बाद 18 नवंबर को निर्देश जारी किया था कि चिकित्सा सेवा सुदृढ़ करने के लिए हर दिन नियमित रूप से शाम पाँच बजे चिकित्सकों की बैठक होगी। इस बैठक में शामिल होने के लिए सभी चिकित्सक शाम पाँच बजे तक हर हाल में अस्पताल में उपलब्ध रहेंगे और ओपीडी का संचालन भी ढंग से होगा। बता दें, निर्देश जारी होने के महज सप्ताह भर बाद से ही इसमें कोताही शुरू हो चुकी है। कभी बैठक होती है तो कभी नहीं। बैठक जब होती भी है तो कई चिकित्सक इसमें शामिल नहीं होते। 10 दिसंबर को राज्यव्यापी चक्का जाम। झारखंड के वाम व धर्मनिरपेक्ष दल, सामाजिक और जन संगठनों के साथ मिलकर देश में जारी किसान आंदोलन के समर्थन में व्यापक आंदोलन करेंगे। उनका निर्णय बुधवार को भाकपा कार्यालय में आयोजित वाम और धर्मनिरपेक्ष पार्टियों और सामाजिक व जन संगठनों की संयुक्त बैठक में लिया गया। मतदाता जागरूकता रथ पलामू समाहरणालय से हुआ रवाना। जिला निर्वाचन पदाधिकारी शशि रंजन के निर्देश पर जिले के मतदाताओं को जागरूक करने के लिए बुधवार को मतदाता जागरूकता रथ को समाहरणालय परिसर से रवाना किया गया। जागरूकता रथ जिले भर के सभी प्रखंडों में जाकर लोगों को मतदाता पुनरीक्षण कार्यक्रम के बारे में जानकारी देगा। पीएलजीए की बीसवीं वर्षगांठ को लेकर प्रशासन सतर्क। भाकपा माओवादी संगठन पीएलजीए की बीसवीं वर्षगांठ 2 दिसंबर से 8 दिसंबर तक मनाई जा रही है। इसको लेकर पुलिस प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट पर है। बता दें, गिरिडीह जिले के नक्सल प्रभावित पीराटांड, पारसनाथ, देवरी, भेलवा घाटी, गांवा, तीसरी के अलावा हर थाना प्रभारियों को एसपी अमित रेणु ने अलर्ट पर रहने का निर्देश दिया है।
शिक्षकों की समस्याओं का हल करे विभाग संघ। झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ एवं अखिल झारखंड प्राथमिक शिक्षक संघ के प्रतिनिधिमंडल ने बुधवार को शिक्षकों के विभिन्न मांगों और समस्याओं को लेकर डीईओ सह डीएसी अखिलेश चौधरी से मुलाकात की। इस क्रम में शिक्षक संघ के नेता मणि उरांव, किशोर उरांव आदि शिक्षकों ने शिक्षकों के कई मांगों एवं समस्याओं को डीईओ से अवगत कराया। प्रतिनिधिमंडल ने कहा कि शिक्षकों की समस्याओं और मांगों पर विभाग कार्रवाई करते हुए निदान करे। खूंटी जिला मुखिया संघ ग्रामीण विकास मंत्री को सौंपा ज्ञापन। खूंटी जिला मुखिया संघ के उपाध्यक्ष सुशील सांगा के नेतृत्व में मुखिया संघ का एक प्रतिनिधिमंडल बुधवार को प्रदेश के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम से मिला। प्रतिनिधिमंडल ने उन्हें एक ज्ञापन सौंपकर चौदहवें व पंद्रहवें वित्त आयोग की राशि का भुगतान खूंटी जिले में सुनिश्चित कराने की मांग की है। बोकारो जिले के 300 शिक्षण संस्थान होंगे तंबाकू मुक्त। राष्ट्रीय तंबाकू नियंत्रण कार्यक्रम के तहत इस वर्ष बोकारो जिले के 300 शिक्षण संस्थानों को तंबाकू मुक्त शिक्षण संस्थान घोषित किया जाएगा। इसमें सरकारी व गैर सरकारी और कोचिंग सेंटर को सम्मिलित किया गया है, जिसे लेकर स्वास्थ्य विभाग ने तैयारी शुरू कर दी है। मुख्यमंत्री ने पूर्व विधायक राजकिशोर महतो के निधन पर जताया शोक। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने टुंडी विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक राजकिशोर महतो के निधन पर दुख व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री ने परमात्मा से दिवंगत आत्मा की शांति एवं शोक संतप्त परिजनों को दुख की इस घड़ी को सहने की शक्ति देने की प्रार्थना की है। राजस्व को दोगुना करने की दिशा में कार्य करे मुख्यमंत्री। केंद्र सरकार के पास राज्य का जीएसटी कंपनसेशन का भुगतान बकाया है, लेकिन केंद्र सरकार द्वारा भुगतान की दिशा में अब तक पहल नहीं की गई है। वित्त एवं वाणिज्य कर विभाग द्वारा वर्तमान में किया जा रहा राजस्व संग्रह संतोषजनक नहीं है। राजस्व को दोगुना करने की दिशा में कार्य करे। राजस्व संग्रह को प्राथमिकता मान कार्य आरंभ होना चाहिए। नक्सलियों के गढ़ गुमला में चला सर्च अभियान। गुमला के पुलिस अधीक्षक हरदीप जनार्दन के अगुवाई में बिशुनपुरा के नक्सल प्रभावित इलाकों में सर्च ऑपरेशन चलाया गया। बता दें, प्रतिबंधित नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के मान कहे जाने वाले बिशुनपुरा के जमटी, कुम्हारी, निरासी, बोरहा आदि गाँव में जनार्दन ने सघन सर्च अभियान चलाया। उन्हें सूचना मिली थी कि इस इलाके में नक्सली का आवागमन जारी है। पान मसाला गुटखा सार्वजनिक स्थान पर धूम्रपान करने पर हुई कार्रवाई। रांची के उपायुक्त छवि रंजन के निर्देश पर रांची जिला के शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में प्रतिबंधित ग्यारह प्रकार के पान मसाला गुटखा एवं सार्वजनिक स्थान पर धूम्रपान करने और खुला सिगरेट बेचने वाले पर कार्रवाई की जा रही है। बता दें, दो दिनों की कार्रवाई में शहरी क्षेत्रों में एक सौ छियासी दुकानदार उल्लंघनकर्ता का चालान काटा गया और सैंतीस हजार नौ सौ रुपये तक के आर्थिक दंड के तौर पर वसूला गया।
धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.